एक लेडी बेहोशी की हालत में तिर्ची कांक्रीट की दीवाल पर पड़ी है वो यहाँ कैसे आई उसे कुछ नहीं पता जैसे ही लेडी को होश आता है वो ऐसी स्थिती देखकर घबरा जाती है जिस कारण वो नीचे फिसल जाती है लेकिन पूरी नीचे नहीं गिरती इतने म नीचे अंधेरे से डरावनी आवा जाती है लेडी समझ जाती है कि अगर नीचे गिरी तो उसकी मोत पक्की है पर यदि ऐसी ही पड़ी रही तो भी मोत पक्की है इसलिए उसे यहाँ से निकलना होगा वो बार बार उपर जाने की कोशिश करती है कई कोशिसों के बाद उसक का हाथ चिल जाता है वो जोर लगा के उपर खिसकती है पर थोड़ी नीचे फिसल जाती है और सामने बाली दीवार पर देखती है कि वहाँ पहले खून नहीं था पर अब वहाँ खून के निसान है फिर वो एक बार और ऊपर चती है लेकिन इस बार ज्यादा ही नीचे खिसक बन जाते है इतने में फिर से भयानक जोर की डरावनी आवाज आती है उसके हाथों में लगे खून की वजह से वो बार बार नीचे फिसल रही थी तो वो अपने हाथ का खून पोचकर हाथ में जंजीर बांधती है जिसकी वजह से उसका हाथ और छिल जाता है इसके बाद ब नीचे की और फिसलने लगती है।